हेलो फ्रेंड्स, मोस्ट वेलकम टो अवर यूटूब चैनल हिंटी टेक्निक्स दोस्तो आज नेशनल स्कॉलर्शिप बायोमेटिक आथेंटिकेशन की लास्ट डेट के बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ बताएंगे 20 अगस्त जो के लास्ट डेट थी बायोमेटिक आथेंटिकेशन की तो उस डेट को अब कितना बढ़ा दिया गया है कब तक का इस डूएंट्स के पास टाइम है और कैसे कैसे उनको बायोमेटिक कराना है पूरी की पूरी प्रक्रिया इस वीडियो मैं डिसकस करेंगे तो चलिए फ्रेंट्स वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि मेरे काफी लंबे समय से वीडियो ना बनाने की वज़ा से लोगों को कितनी प्रॉब्लम हो रही है इसका एहसास मुझे अपने कमेंट बॉक्स और जो वीडियो नेशनल स्कॉलर्शिप शंबंदित यूट्यूब पर नजर आ रही है उनसे हो चुका है तो दोस्तों आज मैं बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन को लेकर सारे के सारे डाउट आपके किलियर कर दूँगा सबसे पहले दोस्तों हम आपको लेकर चलते हैं नेशन बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन नहीं हुआ है दूसरी बात यह है कि बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन किसी बच्चे को खुज से नहीं करना है ना ही किसी CSE Center से होना है वो जो Minority Department है तो उनको उनने सभी स्कूलों को सभी कॉलेजिज को अपनी तरफ से एक प्राइविट कं नहीं आ रहे हैं या फिर उनका technical कोई issue आ रहा है जिनकी वज़ा से उनका biometric नहीं हो पाया है तो उनके पास अभी time है 20 अगस last date थी लेकिन किनी कारणों से last date को बढ़ा दिया गया है और यहाँ पर देखिए एक notice यहाँ पर आपको देखेगा kind attention the students bio auth drive is put on hold up to 21 अगस यानि आज तक यह जो biometric authentication है इसको hold कर दिया गया है अब कल से इसको दुबारा से start किया जाएगा कम से कम 30 अगस तक का time 100% आपको दिया जाएगा इसलिए आपको घबराने की जरूत नहीं है लेकिन जिन जिन students का biometric authentication नहीं हुआ है उनको अपने school colleges में ज authentication होगा अगर आप कोई outsource या फिर कोई और तरीका ढूंड रहे हैं biometric का तो वो possible नहीं है आपको सीधे अपने school या college में संपर करना है last date की बात करेंगे तो last date कम से कम 30 अगस रहेगी इससे पहले last date नहीं होगी कहने को तो काफी लोग कह रहे हैं कि दो दिन बढ़ाई जाए इसको complete करा लें इसके अलावा कोई सवाल है हमारे comment box में आगर हमसे पूछ सकते हैं इसके अलावा video के description में आपको एक website का link मिलेगा जो के हमारी official website है उस पर click करके आप biometric authentication का पूरा process last date सारी चीज़ों का update ले सकते हैं ओके फ्रेंड्स हमारा video सिर्फ यहीं तक मिलते हैं फिर सेखने video के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत